दोस्तों, बिहार सरकार के द्वारा Bihar Udyami Yojana एक स्कीम चलाया जाता है। इस स्कीम के अंतर्गत जो भी लोग बिहार से आते हैं और बिजनेस करना चाहते हैं उनको 10 लाख रुपए का लोन दिया जाता है। अगर वो बिजनेस करते हैं और आगे सक्सेसफुल हो जाते हैं तो उनको और पैसा दिया जाता है। और अच्छी बात यह है कि ये 10 लाख रुपए में से 5 लाख रुपए सरकार के द्वारा माफ कर दिया जाता है और मात्र 5 लाख रुपए आपको सधाना होता है, जो कि 84 किस्त में आपको सधाना होता है। हर साल इसका ऑनलाइन आवेदन होता है। ऑनलाइन आवेदन देने के बाद इसमें सिलेक्शन का लिस्ट आता है। जो भी लोग का सिलेक्शन हुआ रहता है उन लोगों को जो है ना पैसा दिया जाता है। तो इस बार जो है ना 24-25 के लिए जो है ना 1 जुलाई 2024 से Bihar Udyami Yojana का आवेदन स्टार्ट हो चुका है। तो इस वीडियो में मैं आपको Bihar Udyami Yojana 24-25 के लिए एक ऑनलाइन फॉर्म भर के दिखाऊंगा, ताकि आपको फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों, फॉर्म भरने के लिए आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा। इसके लिए आपको गूगल पे आके और सर्च करना होगा Bihar Udyami Yojana। जैसे ही आप Bihar Udyami Yojana सर्च करेंगे तो आपके सामने Udyami dot Bihar dot G O V dot in का ऑफिशियल वेबसाइट आएगा। आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखिएगा उद्योग विभाग बिहार सरकार यहाँ पे दिखेगा आपको। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना अंतर्गत बिहार लघु उद्यमी योजना भी चलता है, जिसमें 2 लाख रुपए दिया जाता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए जो है ना 1 जुलाई 2024 से लेकर 11 बजे से ये फॉर्म स्टार्ट हुआ है और 31 जुलाई 2024 के शाम 5 बजे तक फॉर्म को आप भरेंगे। फॉर्म भरने के लिए यहाँ आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन का एक वेबसाइट खुलेगा। इस रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन में सबसे पहले आपको प्रथम नाम फिल करना होगा। आपको अपने टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रथम नाम, फिर यहाँ पे मिडिल नेम, फिर अंतिम नेम यहाँ पे आपको फिल करना है। अगर आपका नाम ऋतिक कुमार है तो आप प्रथम नेम में ऋतिक और लास्ट नेम में कुमार फिल करेंगे। अगर आपका नाम ऋतिक कुमार सिंह है तो आप प्रथम नेम में ऋतिक और मिडिल नेम में कुमार और लास्ट नेम में सिंह फिल करेंगे। फिर यहाँ पे आपको अपना एक वैलिड ईमेल आईडी फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे क्या आपका नया व्यवसाय है, मतलब आप जो है ना इसमें नए आवेदन कर रहे हैं या इससे पहले आपने मतलब लोन ले रखा है और बिजनेस कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप अपने अनुसार बता देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना होगा। अगर हम जेंडर की बात करें तो इसमें स्त्री, पुरुष और अन्य यानी कि तीनों ऑप्शन है। आपको यहाँ पे अपने अनुसार जेंडर चूज करना होगा। फिर यहाँ पे आपको अपना एक मोबाइल नंबर फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर फिल करना होगा। आधार नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आवेदन का प्रकार बोला गया है, तो ये आपको समझना होगा। अगर हम आवेदन की प्रकार की बात करें तो यहाँ पे चयन करे के ऊपर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले है अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति। अगर आप S C S T category से आते हैं तो आपको ये वाला ऑप्शन चूज करना होगा। उसके बाद है अति पिछड़ा वर्ग यानी कि ईबीसी। अगर आप ईबीसी से आते हैं तो आपको अति पिछड़ा वर्ग सिलेक्ट करना होगा। आप किसी भी जाति से आते हैं और अगर आप महिला कैटेगरी से हैं तो आपको महिला उद्यमी चूज करना होगा। अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं या बीसी कैटेगरी से हैं तो आपको युवा उद्यमी चूज करना होगा।
अल्पसंख्यक हैं तो अल्पसंख्यक आपको चूज करना होगा। इस तरीके से आपको यहाँ पे चूज करके बताना होगा कि आप किस प्रकार के आवेदक हैं। ये बताने के बाद आपको ओटीपी प्राप्त करे के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओटीपी प्राप्त करे के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा आपने अपना आवेदक का प्रकार मतलब जो चुना है ना वो बताया जाएगा और आपका मोबाइल नंबर बताया जाएगा। तो अगर ये सही है तो आप यहाँ पे ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप ओटीपी प्राप्त करे के ऊपर क्लिक कर रहे हैं और आपका आधार सत्यापन विफल बता रहा है तो आपको जो है ना आधार कार्ड से अपने मोबाइल नंबर को रजिस्टर कराना है और उसी मोबाइल नंबर को फिल करना है जिसमें आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर है। उसके बाद आपके पास ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी यहाँ लिखने के बाद सत्यापित करे के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप सत्यापित करे के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा कि आपका जो है ना ओटीपी सक्सेसफुली सत्यापित कर लिया गया है। अब यहाँ पे बोला जाएगा कि आप अपना आधार नंबर को यहाँ पे फिल कीजिए और आधार नंबर को फिल करने के बाद यहाँ पे आपका पासवर्ड यहाँ पे फिल करना है। पासवर्ड आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे भेजा गया होगा, उसको आप मतलब आधार नंबर और पासवर्ड को फिल करके और लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका डैशबोर्ड खुलेगा। इस डैशबोर्ड में आपका जो है ना यहाँ पे सबसे पहले राइट साइड में पंजीकरण संख्या दिखाया जाएगा और आपका फर्स्ट नेम और यहाँ पे लास्ट नेम दिखाया जाएगा। जेंडर आपने जो सिलेक्ट किया है वो यहाँ पे रहेगा। अगर आप यहाँ पे उसके बाद बात करें तो आपको जन्म तिथि सिलेक्ट करना है। जन्म तिथि आपको मैट्रिक के प्रमाण पत्र के मुताबिक सबसे पहले डेट मंथ उसके बाद ईयर यानी कि यहाँ पे कैलेंडर के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है ना सबसे पहले आपको ईयर सेलेक्ट करना है। ईयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप मंथ सेलेक्ट करेंगे। मंथ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे बोलेगा पिता माता अभिभावक का नाम, यानी कि आप अपने पिता का भी नाम लिख सकते हैं, माता का भी नाम लिख सकते हैं और पति का भी नाम लिख सकते हैं। तो आप जिसका भी नाम चाहें यहाँ पे लिख दीजिएगा। नाम लिखने के बाद यहाँ पे बोलेगा आवेदनकर्ता का अभिभावक से संबंध, यानी कि जो आप यहाँ पे नाम लिखे हैं उससे आपका संबंध क्या है, पिता क्या कि माता का कि पति का कि अभिभावक हैं, जो भी हैं यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या आप दिव्यांग हैं, यानी कि अगर आप विकलांग हैं तो यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो सिंपली आप इसको नो करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आवेदनकर्ता का अस्थायी पता, आपको अपना पूरा पता फिल करना है। जैसे कि यहाँ पे गांव का नाम पूछ रहा है, यहाँ पे पंचायत का नाम पूछ रहा है, यहाँ पे थाना पूछ रहा है, यहाँ पे ब्लॉक चयन करें बोल रहा है, यहाँ पे जिला चयन करना है, यहाँ पे पिन कोड फिल करना है। उसके बाद अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे कैटेगरी के बारे में बताना है। अगर हम कैटेगरी के बारे में बात करें तो जैसा कि मैं आपको बताया था कि हमने जो है ना युवा उद्यमी चुन के आवेदन किया है। युवा उद्यमी में केवल और केवल बीसी टू और जनरल कैटेगरी के लोग ही आवेदन दे सकते हैं, नहीं तो अगर आप जिस कैटेगरी से आते हैं उस कैटेगरी का चुनाव करेंगे तो उसके मुताबिक यहाँ पे कैटेगरी खुल के आएगा। तो हम यहाँ पे जनरल कैटेगरी से आते हैं तो जनरल चूज करेंगे। अब जनरल चूज करने के बाद यहाँ पे जाति का नाम बोलेगा कि जनरल में आप किस जाति से आते हैं, तो जिस जाति से आते हैं उस जाति का नाम आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये फिल करने के बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा डाटा सब सफलतापूर्वक जो है ना आपका सेव कर लिया गया है। अब आपको जो है ना एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में फिल करना है, तो यहाँ पे शैक्षणिक विवरण जोड़े के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो सबसे पहले वर्ग यहाँ पे बोला जा रहा है, तो आपको जो है ना सबसे पहले यहाँ पे टेंथ फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड का नाम बताया जा रहा है, तो आप जिस बोर्ड से पढ़ाई किए हैं उस बोर्ड का नाम बताएंगे। उसके बाद बोर्ड का रोल नंबर बताएंगे। ये बताने के बाद आपको जो है ना यहाँ पे सबसे पहले बोर्ड का रोल नंबर बताने के बाद पास करने का साल यानी कि आपने दसवीं क्लास किस साल पास किया है, उसके बाद यहाँ पे विषय आपको फिल करना है और जोड़े के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप जोड़े के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है ना आपका टेंथ का एजुकेशन डिटेल्स ऐड हो जाएगा। उसके बाद जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि इसमें आवेदन देने के लिए आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन या तो दसवीं के बाद आईटीआई चाहिए या दसवीं के बाद पॉलिटेक्निक चाहिए या दसवीं के बाद ट्वेल्थ चाहिए। तो आपको यहाँ पे शैक्षणिक विवरण जोड़ने के ऊपर फिर से क्लिक करना होगा और फिर से क्लिक करने के बाद अब आपको बताना होगा वर्ग। तो यानी कि आप अगर टेंथ के बाद ट्वेल्थ किए हैं तो यहाँ पे ट्वेल्थ फिल करेंगे, अगर आप टेंथ के बाद आईटीआई किए हैं तो इसमें आईटीआई फिल करेंगे, अगर आप टेंथ के बाद डिप्लोमा किए हैं तो डिप्लोमा फिल करेंगे। इस तरह से फिल करने के बाद यहाँ पे आपको बोर्ड का नाम फिल करना होगा, फिर यहाँ पे आपको रोल नंबर फिल करना होगा। ट्वेल्थ में आपने जो जो विषय पढ़ाई किया है, जैसे अगर कोई अकाउंट से पढ़ा होगा तो अकाउंट्स होगा, बिजनेस स्टडी होगा, हिंदी इंग्लिश होगा। अगर वो मैथ से पढ़ा है तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ा होगा। यहाँ पे अपने विषय का नाम लिख देंगे और जोड़े के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप जोड़े के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका ट्वेल्थ का डिटेल्स ऐड हो चुका है। अब ट्वेल्थ के बाद कई लोग ग्रेजुएशन किए होते हैं, कई लोग कोई एक्स्ट्रा कोर्स किए होते हैं। तो जो कोर्स आपके पास है, जहां तक आपने पढ़ाई किया है, यहाँ पे शैक्षणिक विवरण जोड़ने के ऊपर आपको क्लिक करना है और जो जो कोल क्वालिफिकेशन आपके पास है ना उन सबको आप बारी बारी से फिल करेंगे। यहाँ पे वर्ग यानी कि उस क्वालिफिकेशन का नाम, फिर बोर्ड का नाम, इस तरह से आपको फिल करके और पूरा क्वालिफिकेशन आपको ऐड कर लेना होगा। लेकिन मिनिमम ट्वेल्थ तो आपको ऐड करना ही होगा। अगर आपने मिनिमम ट्वेल्थ पढ़ाई नहीं किया है या आईटीआई नहीं किया है या डिप्लोमा नहीं किया है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। एजुकेशन डिटेल्स फिल करने के बाद आपको परियोजना के विवरण के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप परियोजना के विवरण के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा परियोजना टाइप, यानी कि आपको कैटेगरी चूज करना है। आप कैटेगरी ए में आवेदन दे रहे हैं कि कैटेगरी बी में आवेदन दे रहे हैं कि कैटेगरी सी में आवेदन दे रहे हैं, तो आपको समझना होगा कि आप किस कैटेगरी के लिए एलिजिबल है। तो यहाँ पे बोला गया है कि परियोजना से संबंधित वीडियो देखने के लिए यहाँ क्लिक करें और परियोजना से संबंधित अधिक जानकारी के लिए यहाँ क्लिक करें। तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ना एक पीडीएफ खुल के आएगा। इस पीडीएफ में जो है ना आपको बताया गया है कि किस किस परियोजना का मतलब किस किस में आवेदन आप दे सकते हैं। अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको नीचे चलना होगा। नीचे में अगर हम आप लोगों को दिखाएं तो बोला गया है कि कैटेगरी ए में जो है ना आपको 5000 लोगों को चयन किया जाएगा, जिसमें से 23 परियोजना का नाम है। इस तेईसों परियोजना में से आप किसी एक परियोजना में आवेदन दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे ऑयल मिल है, बेकरी है, उसके बाद यहाँ पे मसाला उत्पादन है, आटा है, साइबर कैफे है, जो भी है इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है। कैटेगरी बी में बताया गया है कि 23 परियोजना है, इसमें से 3500 लाभ मतलब जो है ना कैंडिडेट्स को इसका लाभ दिया जाएगा। इसमें बताया गया है कि जैसे मखान प्रोसेसिंग है, चूड़ा उत्पादन है, बढ़ईगिरी है, कांटी का निर्माण है, ये सब बताया गया है। उसके बाद है कैटेगरी सी। कैटेगरी सी में बताया गया है कि इसमें जो है ना 12 परियोजना है और सात सौ इस आदमी को जो है ना इसका लाभ दिया जाएगा। तो आप इसमें से देखेंगे कि आप किस परियोजना के लिए जो है ना अधिक आपके पास जानकारी है। ऐसा नहीं है कि जो परियोजना आप सिलेक्ट करेंगे उसके बारे में कुछ जानते ही नहीं है तो फिर दिक्कत होएगा, आपका बिजनेस नहीं चल पाएगा। इसलिए यहाँ पे कैटेगरी ए बी सी में से आपको देख के चूज करना है। जो कैटेगरी आप चूज करेंगे उसके बाद यहाँ पे इस परियोजना हेतु आवेदन देना चाहते हैं उसका नाम सिलेक्ट करेंगे। अब जैसे मान लीजिए कि हम साइबर कैफे के द्वारा आवेदन देना चाहते हैं तो हम यहाँ पे चूज किए हैं। अब जैसे ही हम ये चूज करेंगे तो यहाँ पे बोलेगा कि आपके जिला एवं राज्य में चयनित परियोजना में पूर्व में स्थापित इकाइयों का भौगोलिक विवरण। अब यहाँ पे बताया हुआ है, जैसे एक मैप खुल के आएगा। अब इस मैप में दिखाया हुआ है कि देखिए यहाँ पे इन सब जगह पे जो है ना इसका पहले से ही मतलब ब्रांच खुला हुआ है, ये लोग पहले से ही ये सब खोले हुए हैं, यानी कि ये लोग ऑलरेडी इसको रन करा रहे हैं। तो ये आपको देख लेना है। अब यहाँ पे आपको परियोजना का टाइप चूज करने के बाद यहाँ पे जिस परियोजना में आवेदन देना चाहते हैं उस परियोजना का नाम चूज करने के बाद यहाँ पे बोलेगा क्या आप उपयुक्त परियोजना हेतु ही आवेदन करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे हाँ के ऊपर टिक कर देना है। अब हाँ टिक करने के बाद यहाँ पे बोलेगा कि परियोजना स्थापित करने हेतु प्रस्तावित स्थल का प्रकार, यानी कि जिस जगह पे आप परियोजना को चलाएंगे वो आपका स्वयं का जमीन है या किराए का स्थान है, जो भी है यहाँ पे आप चूज करेंगे। उसके बाद यहाँ पे परियोजना स्थल का प्रस्तावित पता, यानी कि पूरा पता जहाँ पे आप बिजनेस को रन कराना चाहते हैं, जहाँ पे बिजनेस को खोलना चाहते हैं उसका पूरा पता लिखेंगे। यहाँ पे उस जगह का पुलिस स्टेशन कहाँ पड़ता है वो बताएंगे, डिस्ट्रिक्ट बताएंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है ना आपको अपना ब्लॉक बताना होगा। ब्लॉक बताने के बाद पिन कोड फिल करेंगे और स्टेट का नाम यहाँ पे बिहार फिल रहेगा। ये सब डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे तो बोलेगा डाटा जो है ना वो आपका सेव किया जा रहा है। अब आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। अगर हम डॉक्यूमेंट्स की बात करें, यहाँ पे बताया हुआ है कि सबसे पहले जो भी डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करेंगे वो जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। और यहाँ पे बताया हुआ है सबसे पहले जाति प्रमाण पत्र, अगर आप महिला कैटेगरी से हैं तो आपको यहाँ पे आवेदन करना होगा। जी जाति प्रमाण पत्र आपके पिता के घर से बना होना चाहिए और पिता के नाम से बना होना चाहिए। यहाँ पे मतलब आपका पिता का नाम होना चाहिए उसमें। उसके बाद यहाँ पे दसवीं का प्रमाण पत्र अपलोड करना है। फिर यहाँ पे इंटरमीडिएट का प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना है, उच्चतम शैक्षणिक योग्यता का प्रमाण पत्र अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सबसे पहले आवासीय प्रमाण पत्र अपलोड करना है। फिर यहाँ पे प्रोफाइल फोटो भी अपलोड करना है। प्रोफाइल फोटो में बोला गया है कि सबसे पहले आपको एक लाइव फोटो अपलोड करना है। स्टार्ट कैमरा के ऊपर क्लिक करेंगे, कैमरा अलाउ मांगेगा, आप यहाँ से अलाउ कर दीजिएगा। अलाउ करने के बाद आप यहाँ पे फोटो को अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है हस्ताक्षर की फोटो, यानी कि आपको एक सिग्नेचर अपलोड करना है। और अगर आपके पास ट्रेनिंग का कोई कार्य अनुभव है तो उसका यहाँ पे अपलोड करेंगे, अगर नहीं है तो आप खाली छोड़ देंगे। सबसे पहले आप देखिएगा तो यहाँ पे जो है ना सबके ऊपर एक स्टार मार्क लगा हुआ है, जिसके ऊपर स्टार मार्क लगा हुआ है वो आपको अपलोड करना मैंडेटरी है। सभी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद यहाँ पे सबमिट करने से पहले फॉर्म डाटा की जांच करें, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपने फॉर्म में जो भी डिटेल्स अपना फिल किया है वो सब डिटेल्स का एक ब्यौरा खुल के यहाँ पे आएगा, जिसको हम आवेदन का प्रपत्र बोलते हैं। इससे आप मैच करेंगे कि आपने जो डिटेल्स फिल किया है वो सब सही है कि नहीं। अगर इसमें दिखाया हुआ सारा डिटेल्स आपका सही है तो आपको फॉर्म जमा करें के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप फॉर्म जमा करें के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे प्राप्ति सूचना फॉर्म आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पे बोला गया है कि इस डिक्लेरेशन को आपको टिक कर देना है। डिक्लेरेशन को टिक करने के बाद यहाँ पे आपका नाम दिखाया जा रहा है, जिस डेट को आप आवेदन दे रहे हैं वो डेट दिखाया जा रहा है, आपका डिस्ट्रिक्ट दिखाया जा रहा है और यहाँ पे आपको फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप फाइनल सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने बोलेगा receive your application under Yuva Udyami, यानी कि युवा उद्यमी योजना के अंतर्गत आपका जो है ना एप्लीकेशन रिसीव कर लिया गया है, आपका यहाँ पे नॉलेजमेंट नंबर है। अब देखिए इस बार जो है ना फॉर्म भरते टाइम पे आपसे ना तो कैंसल चेक अपलोड कराया गया है, ना अकाउंट्स का विवरण अपलोड कराया गया है। इस बार से फोटो भी अपलोड नहीं करना है, केवल और केवल लाइव फोटो ही कैप्चर करना है, वही फोटो आपके फॉर्म पे आएगा। अब देखिए अब आपको वेट करना है, कुछ नहीं करना है। 31 जुलाई का इसका लास्ट डेट होगा फॉर्म भरने का। फॉर्म भरने के लास्ट डेट के बाद इसको जो है ना लॉटरी सिस्टम से चूज किया जाता है कि किन लोगों का इस योजना का लाभ दिया जाएगा। जिनका भी सिलेक्शन होगा उनको जीएसटी रजिस्ट्रेशन कराना होगा और जो है ना जगह दिखाना होगा कि कहाँ पे वो बिजनेस खोलना चाहते हैं। उसके बाद उनको पैसा 3 किस्तों में दिया जाता है। तो आपको सिंपली यहाँ पे इसको प्रिंट के ऊपर क्लिक करना है और इसको प्रिंट करके अपने पास सुरक्षित रख लेना है, ताकि जब इसका वेरिफिकेशन हो तो आप जो है ना अपना ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा सकें। जो भी डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे अपलोड किए हैं उन सब डॉक्यूमेंट्स का जब आपका सिलेक्शन होगा तो जरूरत लगेगा, इसलिए आप वही डॉक्यूमेंट्स अपलोड कीजिए जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो। तो उम्मीद करते हैं कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के अंतर्गत जो ऑनलाइन फॉर्म निकाला गया है इसको भरने का प्रोसेस आपको पता चल गया होगा। अगर मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मैं आपसे विदा लेना चाहूंगा। तब तक आप लोग देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल formfillupkiknowledge.